कश Thousands पीशे जहां सीमयोगी आज प्र्यागराज के दौरे पर रहने वाले हैं सीमय Г्योगी ने बोट में बैठकर महाकूंब की तैयारियों का जायजा लिया है तस्वीरे भी आप तेज़ दिन धार्मिक लिहास से आप कह सकते हैं मुक्य मंत्री योगिया इतनात मंदिरों में हो रहे हैं कोरिडोर के निर्मान कारे को भी देखने जा रहे हैं कितना तेजी से कारे किया जा रहा है उस पर नजर रखेंगे साधू संतों और तीर्थ पुरोईतों के साथ बैठ इतनात करने जा रहे हैं सीथी तस्वीर आपके सामने इस समय प्रयागराच से जहां पर मुक्य मंत्री योगिया इतनात मौजूद है और देखिए बोट में बैठ कर महा कुम्ब की तैयारियों का जाएजा ले रहे हैं सवातने देव सिंग उनके साथ देखे जा सकते हैं इ मैं आपको बता दो कि स्वीर योगिया इतनात आज महा कुम्ब दोजार पशीज की तैयारियों का जाएजा लेने के लिए संगम नगरी प्रयागराच में हैं सबसे पहले स्वीर योगी संगम जोज पर पहुंचे हैं यहां पर अपने कैडिनेट सायोगिये के साथ वो और यहां के जो अस्थानी जनकर्दी हैं मेर हैं सांसद हैं विदायक हैं यह सभी लोग और यहां पर जा रहे हैं इसका जो महाकुम है वो जो है निर्विग ने और साकुसम संपनो आप देखिए मागंगा को चुनरी चाहाई जाती है तो स्वीर योगी आजितनात मागंग जैसे विशु के सबसे बड़े दार्मिक और आध्यात्मिक आयोजिन के पहले की जाती है तो उसी का निर्वान आज योगी आजितनात जो कि खुद एक संत हैं और भोरकपुर मट के पिछा दिस्वर हैं उनके हाथों यहां पर संपन कराया जा रहा है वैदिक मंत्रो चार क सबसे बड़ी बात जो है दोजार पतीर का जो महाकुम है उसका जो लोगों है उसके लोगों का अनावरण यहां पर के योगी करेंगे कुमको लेकर जो वेशाइट है उसको भी आज समर्फित करेंगे जो कहीं कारिक्रम है एक के बाद एक कारिक्रम में मुख्यमंद्री योगी आयतना शिर्कत करते वह नजर आएंगे आप यह बताईए कि इस समय मांगा का जो विशेश पूजन वो कर रहे ह हैं आरती उतार रहे हैं मांगा की इसके बाद अगला पड़ाओ क्या है लेकिन मा गंगा की इस समय आती चल रही है और इसका विशेस महत्व है गंगा पूजन का कोई भी कारिक्रम होता है खास्तों अगर संग्यम के तर्थ पर हो रहा है तो गंगा पूजन के साथ ही इसकी सुरुआत होती है अब महाकुम में बहुती कम समय बजा है 13 जनरी दोजार पहुंचे हैं तो उन्होंने इसकी सुरुआत गंगा दर्शन और गंगा पूजन से किल है और उसका कारिक्रम यहां पर किया रहा है जी ठीक है लेकिन नवरात्र का पावन इस समय परवत चल रहा है आज चौथा नवरात्रा भी है और ऐसे में आज मा गंगा की पूजा करन करने के बाद अगले किस कारिक्रम में मुख्यमंत्री योगिया इतनात्र शिर्कत करने जा रहे हैं यहां पर जैकारे के साथी पूजन रखबर सब्पन होगा है यह में होगी अब आगे के दिकासकारियों के लिए यहां से रहा है जी दालाविन तस्वीरों को देख लीजिए महा कुम्ब की तैयारियों को लेकर देखे आज जायता लेने के लिए खुद मोर्चा सम्हाल लिए प्रदेश के मुख्या मुख्यम तस्वीरे आपके सामने जहां एक तरफ गंगा पूजन हुआ है किसी भी शुपकारी को करने से पहले मागंगा की आती है अपने पूजन की तस्वीरे उनकी आप देख सकते हैं उनने पूजन पाट किया है मागंगा की आरती उतारी है पुश पर अरपित किये और फिर बोट में बैठ कर महा कुम्ब 2025 जिसका बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है ना सिव देश बलकि विदेशों में बैठे हुए लोगों की तरफ से भी उसकी तैयारियों का जायजा लेने के लिए मुक्यमंत्री आज खुद पहुंचे हुए हैं प्रियाग राज पूरे दिन उनका आज कारिक कारी देरेते सर्वेश बहुत शुक्री आपका फिलाल की जानकारी के लिए और एक पर फिर से रुक करते हैं आए पहार की कबरों की तरफ दैरादून की कबर आपको बता रहे हो जहां पर मुक्यमंति पुश्कर से धामी सरस्वती विद्धिया मंदिर पहुंचे हैं जहां आप ये सिच्छा समिति के मक्ति हैं आप आप अवकास प्राइट दगाना जारे फरिश्ट पत्रगार हैं सिच्छा के जित में आपका लंबा उन्वा है आज इस कारिक्रम में उपस्ति में आपका ही कारिक्रम है इसलिए मैं यहां शिमान सुरेचा में की से अनोग आप संग के बढ़िश्ट क्यार करता है और स्विसु सिच्छा समीति के कांपे के अध्याप्स हैं इसलिए मैं स्प्रेचा में जी से अनोग करूँगा कि आप सिमान से खबर जहां पर ऑली में इन दिनों कजाकिस्तान और भारतिय सेना का सेना अभ्यास चल रहा है जिसमें दोनों देशों के जवान एक दूसरे के साथ अपने अनुभव और टेक्नोलोजी को साज़ा कर रहे हैं रिपोर्ट देखिए हिंदुस्तान की आर्मी विश्यों की सर्बुत्तम आर्मी में से एक मानी जाती है भारतिय सेना को और बहतर बनाने के लिए लगातार मित्र देशों के साथ सन्य अभ्यास किया जाता है ऐसा ही एक युद्धा भ्यास 30 सितंबर से आली में कजाकिस्तान और भारत की सेना कर रही है जिसमें आठ रूटीन, रॉक क्राफ्ट ट्रेनिंग, स्पेशल हेली बॉर्ण ऑपरेशन के साथ मार्शल आर्ट, योगा, कॉंबेट फ्री फॉल, कॉर्डन एंड सर्च के साथ ड्रोन और काउंटर ड्रोन जैसी तकनीक को आपस में साज़ा कर रहे हैं जिससे दोनों देशों की सेना को लाब मिल सके ये जो एक्सेसाइज है वो युएन चार्टर के हिसाब से है तो इसमें जो कजाकिस्तान आर्मी है वो इंडियन आर्मी के जो युद शमता है और एक्सपर्टीज है उससे सीखती है और इंडियन आर्मी को भी कजाकिस्तान आर्मी की जो एक्सपर्टीज है उसको सीखने का मौका मिलता है एक फाइदा ये होता और दूसरा फाइदा इससे ये होता है कि इस तरह की एक्सरसाइजर जो होती है उससे दोनों देशों की आपस में परसपर मैतरी संबंद जो है वो इंप्रूव होते है 13 अक्टूबर तक चलने वाली इस ट्रेनिंग में जहां भारतिय सेना के कुमाउ रेजिमेंट के 120 जवान शामिल है वही कजाकिस्तान के 60 जवान इस युद्धा भ्यास का हिस्सा बने है जिसमें कजाकिस्तान के जवान 14 दिनों से इस ट्रेनिंग को अपने देश के जवानों तक पहुंचाएंगे वही कजाकिस्तान आर्मी से जहां भारतिय सेना को रेगिस्तान और मरुस्तल जैसे इलाकों में लड़ने की सीख मिलेगी वही कजाकिस्तान को भारतिय सेना के कई शेत्रों में एक्सपर्टीज के साथ ट्रेनिंग मिलेगी निउस जटीन के लिए देहरादून से सतेंदर बर्तवाल की रिपोर्ट धिव्यसक्ति धारण मापरमेश्वरी का रूप है मानेता है कि माकुश्मानदा की पूजा करने से सभी मनुकामनाय पूरी होती है कि वक reflects को सुख स्वा भागाई का स्वागान बताय गया है यह पढ़नरे वाले जो चात्र होते हैं उन्हें मा पूजा करनी चाहिए नब रात्रों में विशे लाप के लिए उनकी बुझसाय होती है